हेलो एवरीवन, मैं संग्राम पवार और educan के इस प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। जैसे कि लास्ट लेक्चर में हमने डिस्कस किए थी मेंस के लिए एक रणनीति, मोटा मोटी एक रणनीति मैंने बताई थी जो मैंने पालन किया था और उम्मीद है कि जो भी लोग मेंस लिखेंगे वो उसमें आपको फ़ायदेमंद रहेगी। और वीडियो के बाद और कई दिनों से कई बच्चे मुझे पूछ रहे थे दावापत्ति के संबंध में किन प्रश्नों के बारे में कि विवाद है या जो भी है, तो आ, मुझे ऐसा लगा कि इन प्रश्नों पर कुछ चर्चा करनी चाहिए, तो ये लेक्चर इसी के बारे में है। आ, वैसे तो आपने देखा होगा कई सारे चैनलों में और कई सारे संस्थानों के माध्यम से जो जो संभावित प्रश्न हैं जिन पर इशू है Model Answer आने के पश्चात, उन सब में जो है लिस्ट दे दी गई है, सबका सोर्स भी अवेलेबल है, सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। तो मेरा जो ये वीडियो बनाने के पीछे का उद्देश्य है वो यही है कि क्या क्या प्रश्न जो है जिनमें संभावित मेरे हिसाब से लगता है कि इसमें ज़रूर परिवर्तन होगा, या तो प्रश्न विलोपित हो सकते हैं या फिर इन प्रश्न के उत्तर में परिवर्तन होगा। जैसे कि अभी आपने न्यूज़ में भी कुछ रिपोर्ट आई थी, पिछले पाँच वर्षों में जो लगभग पैंतालीस क्वेश्चन बदले गए हैं, तो मतलब औसतन अगर देखो तो हर साल नौ क्वेश्चन जो है बदल रहे हैं, तो इस साल भी जो है मतलब उत्तर बदल रहे हैं, तो इस साल भी जो है कुछ ना कुछ ऐसा परिवर्तन देखने को मिलेगा। और क्योंकि प्रश्न के बाद जब Model Answer जारी हुए तो इसमें काफ़ी विवाद आए हैं, तो ये मेरे हिसाब से ऐसे तो कई बच्चे मेरे पास कई सारे क्वेश्चन लेकर आए, ये मेरे हिसाब से इनमें बदलाव हो सकता है और इनके कारण Cut OFF में भी थोड़ा बहुत परिवर्तन हो सकता है, ये मेरा मानना है। ठीक, तो Cut OFF तो एज सच हम देखेंगे कि Cut OFF मोटा मोटी क्या होता है उसी पर बात होगी, क्योंकि जब तक Model Answer जारी नहीं हो जाएगा हम बता नहीं सकते कि क्या Cut OFF होगा। तो आइए हम देखते हैं कि प्रश्नों के बारे में किन किन प्रश्नों में क्या क्या चीज़ इशू है जो मुझे लगता है जिनमें विवाद है। तो ये प्रश्न अगर आप देखेंगे आपको नज़र आ रहा होगा, ये प्रश्न था आपका एल्गल ब्लूम वाला या फिर आपका प्रस्फुटन, किसका प्रस्फुटन, तो शैवाल प्रस्फुटन से संबंधित ये वाला प्रश्न है। तो इस प्रश्न में भी जो है काफ़ी सारा विवाद है। क्यों विवाद है? क्योंकि इसका इंग्लिश और हिंदी में जो है अर्थ में परिवर्तन है। अगर देखा जाए तो ये एनसीईआरटी के बुक से लिया गया प्रश्न है, इसका सोर्स भी अवेलेबल है, किसी के पास नहीं होगा तो बताइएगा, मैं अवेलेबल करा दूंगा। इसमें अगर देखेंगे तो algal bloom causes deterioration of water quality and fish mortality. अगर अंग्रेजी में देखा जाए तो ये बोल रहा है कि पानी की गुणवत्ता खराब होती है और जो है मृत्यु दर होता है। लेकिन यहाँ पर जो है इसमें मृत्यु दर में गिरावट होती है लिख दिया। यहाँ पर ये ऐसी चीज़ नहीं कह रहा है, लेकिन हिंदी में अगर हम उस स्टेटमेंट को पढ़ेंगे तो उसमें परिवर्तन है। तो दोनों में ये अंतर आ रहा है और उत्तर जो लिया है उसने इंग्लिश के हिसाब से नज़र आ रहा है कि दोनों स्टेटमेंट को करेक्ट माना है। तो इस स्थिति में क्या प्रश्न ले, क्या उत्तर लेता है पीएससी या पीएससी के हाथ में है? क्यों? क्योंकि अगर देखा जाए तो क्वेश्चन पेपर में ही लिखा है कि हिंदी को आधार माना जाएगा, तो हिंदी के हिसाब से तो आंसर में परिवर्तन है, लेकिन अंग्रेजी में अगर देखा जाए तो अंग्रेजी माध्यम के विद्यार्थियों के साथ जो है ये अन्याय हो जाएगा। तो ये देखना होगा कि इसमें पीएससी का क्या स्टेप होगा, लेकिन आप मान के चलिए इस प्रश्न में आपको कुछ ना कुछ परिवर्तन देखने को मिलेगा, या विलोपित हो सकता है या उत्तर में परिवर्तन होगा। ये प्रश्न में ज़रूर आपको परिवर्तन देखने को मिलेगा और इस पर जिन्हें दावापत्ति लगानी है ज़रूर से दावापत्ति लगाएं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य विधिक सलाहकार के बारे में बात की गई है। तो मुख्य विधिक सलाहकार के बारे में अगर बात की जाए तो कई जगह अगर आप गूगल ट्रांसलेट वगैरह में देखेंगे तो ये शब्द दिखता है महान्यायाधिकर्ता, और या फिर आपका महान्यायवादी होता है, ये तो हमें पता ही है। लेकिन अगर उसका इंग्लिश ट्रांसलेशन देखें तो वो ये अलग दिखता है, सोलिसिटर जनरल दिखता है। लेकिन अगर हम लोग पढ़ते हुए आए हैं सब, और पढ़ते हुए यही आए हैं कि कौन होता है, तो हमारे जो है इसके अनुसार, सॉरी हाँ, तो मैं बता रहा था कि इसके अनुसार, माफ़ कीजिएगा, तो इसके अनुसार अगर हम जो पढ़ते हुए हैं आर्टिकल 76 में भी बताया गया है और उसमें कहा जा रहा है कि उसके हिसाब से जो हमारा अटर्नी जनरल होता है या महान्यायवादी होता है उसके लिए ये शब्द प्रयुक्त हुआ है। तो अब इसमें फिर देखा जाए तो भाषा में विवाद है और इसमें क्या चीज़ लेते हैं ये भी पीएससी के ऊपर निर्भर करता है, पर इस आंसर में भी परिवर्तन आपको ज़रूर देखने को मिलेगा। तो डेफिनेटली ये जो है Cut OFF में ये दो प्रश्न तो हो गए जिनमें परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा, है ना। तो और दावापत्ति अगर किसी को लगानी है तो बिल्कुल इसमें लगाएंगे। आगे देखते हैं, ये वाला बाद में देखेंगे। ये वाला प्रश्न है कि भाई किस डिस्ट्रिक्ट में जो है आपको सेक्स रेशो सबसे अच्छा दिख रहा है, मतलब या महिलाओं की संख्या सबसे ज़्यादा दिख रही, तो इसमें डेफिनेटली परिवर्तन होगा। और मेरा मानना है कि इसमें उत्तर कोंडागांव ही लिया जाएगा, क्योंकि इकोनॉमिक सर्वे में भी अगर हम देखें last year, last to last year के, तो उसमें मेंशन है कि कोंडागांव में सेक्स रेशो सबसे अच्छा है, ये चीज़ दी हुई है। 1033 लोग महिलाएं जो है सबसे अच्छा बताया गया है वहाँ पर सकते हैं। आगे इसके अलावा और किस प्रश्न में बदलाव है तो देखते हैं।
इसके अलावा अगर हम देखें तो जो प्रश्न में हमको बदलाव दिख रहा है वो है इसमें, है ना। तो यहाँ बोल रहा है कि chhattisgarh में निम्नलिखित जिलों के को उनकी घोषणा वर्ष के आधार पर आरोही क्रम में जमाएं या असेंडिंग ऑर्डर में, मतलब पुराने से नए तक के इस तरीके का क्रम होना था। अब इसमें अगर हम देखें तो क्रम में अगर देखा जाए तो क्रम समझ में नहीं आ रहा है कौन सा क्रम होगा। क्यों? क्योंकि अगर आप देखो तो ये क्रम जो है इसमें दिख रहा है कि सरगुजा सबसे जो उत्तर में लिया है, सरगुजा सॉरी घटते क्रम में दिख रहा है, सरगुजा बस्तर दोनों 1948 में बन रहे हैं। उसके बाद दुर्ग है 1906 और बिलासपुर 1861। तो ये हम देखें तो ये अवरोही क्रम या फिर आपका जो डिसेंडिंग ऑर्डर में दिख रहा है, और जैसा पूछ रहा है प्रश्न में ये है असेंडिंग। मेरा मानना है असेंडिंग उसी सेंस में पीएससी ने लिया होगा या आरोही क्रम जो सबसे पुराना है ऐसे सबसे नए तक का, तो उसके अनुसार जो है ये आंसर नहीं टिक रहा है। लेकिन आंसर जो लिया है बिलासपुर, बस्तर, सरगुजा और दुर्ग वाला लिया है शायद। तो ये भी फिर अगर आप देखेंगे तो मैच नहीं खाएगा, क्योंकि बस्तर और सरगुजा 1948 में गठन हो रहा है और 1906 में जो है दुर्ग का गठन हो रहा है। तो ये क्वेश्चन में मुझे ज़्यादा लग रहा है चांसेस की विलोपन होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, है ना। तो ये क्वेश्चन एक श्योर है जिसमें बदलाव आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद इस प्रश्न में आते हैं, तो ये प्रश्न आप सबने जिनने भी अटेम्प्ट किया होगा तो देख सकते हैं कि जावा फूल मोतीचूर जो है एरोमेटिक या फिर सुगंधित किस्म है। इसके अलावा रेनफेड एरिया के बारे में लिखा है, और तीसरा काली कमोद और लोकटी मांझी जो है दलहन तिलहन फसलें हैं। तो काली कमोद के बारे में जो है अगर सोर्स चाहिए होगा मैं अवेलेबल करा सकता हूँ। इसमें आप देखेंगे ये एक राइस की क्वालिटी है, है ना। तो ये फिर बाद में अगर हम देखें तो इसमें ऑप्शन में हमें नज़र नहीं आता कि ये आंसर लिया गया है, केवल एक जो है सत्य नहीं है। और वास्तव में अगर देखें तो इसमें दिखता है क्या कि केवल तीन जो सत्य नहीं है। तो ये प्रश्न में उत्तर परिवर्तन होने की चांसेस मुझे ऐसा लग रहा है कि चांसेस होंगे और इसमें ये आंसर लिया जा सकता है। ठीक, अगला ये प्रश्न में भी मुझे लग रहा है कि परिवर्तन होने के चांसेस हैं, क्योंकि इसमें पूछा गया है कि इस अधिनियम के माध्यम से जो है आर्टिकल तीन में किन किन को डिफाइन किया गया है। तो ये सारे शब्दों का जो है डेफिनेशन हमको अधिनियम में मिलता है। तो ये फिर प्रश्न में हमें परिवर्तन होने की गुंजाइश दिख रही है। मेरे ख्याल में आंसर ये लिया गया है या इन दोनों में से कोई एक को लिया गया है, तो ये आंसर में परिवर्तन हो सकता है। जिनने अटेम्प्ट किया है दावापत्ति लगा सकते हैं इस प्रश्न में। आगे देखें तो ये जो ये तो डेफिनेटली होगा, है ना। पता नहीं ये कहीं से पीएससी ने जानबूझकर लिया या क्या है ये, या गलती से हो गई ये सात राज्यों वाला, और इस पर तो दावापत्ति बहुत ज़्यादा लगी ही होगी, सबने लगाई होगी, इसमें डेफिनेटली परिवर्तन आपको नज़र आएगा ही, है ना। ये प्रश्न है। अब इसमें भी बहुत सारा डेटा अवेलेबल हुआ है कि इसके हिसाब से कितने ज़िलों में जो है 25% से अधिक जो है ट्राइबल पॉपुलेशन रहती है। तो कुछ अगर इसका डेटा अगर आपको चाहिए होगा तो ये जो ऑप्शन दिया है उससे मैच ही नहीं करता, शायद 18 या 19 ज़िले ऐसे हो रहे हैं जिसमें आपका 25% से ज़्यादा पॉपुलेशन है, और इसका भी आपको अगर डेटा चाहिए तो अवेलेबल है। तो इस प्रश्न का भी चांसेस हैं कि ये प्रश्न विलोपित हो, है ना। तो ये कुछ सात से आठ आठ प्रश्न हैं जो मुझे लगता है जिनमें डेफिनेटली परिवर्तन होगा, ये मेरा मानना है इनमें। और इनमें परिवर्तन होने के कारण जो है कुछ Cut OFF में भी परिवर्तन हो सकता है। किसी बच्चे ने मुझे प्रश्न पूछा था इस क्वेश्चन से संबंधित, तो उस पर भी मैं डिस्कशन करना चाह रहा हूँ। लिंगोपेन और ये आपका जो खेतिहार देव वाला जो प्रश्न है, इसमें अगर देखेंगे तो बात जो है स्टेटमेंट और कारण के ऊपर जो प्रश्न है, तो इसमें अधिक अभिकथन दिया गया है कि घोटुल की उत्पत्ति के जनक लिंगोपेन है। चलिए मान लिया ये अभिकथन दिया है। कारण बोल रहा है लिंगोपेन बस्तर भूमि का खेतिहार देव भी है, है ना। Lingopen is the founder of origin of Ghotul, है ना, और Lingopen is also agriculture god of Bastar. तो मेरे हिसाब से फिर से मैं कह रहा हूं, ये जो प्रश्न का उत्तर लिया गया पीएससी द्वारा कि A is right R is wrong, ये सही है मेरे हिसाब से। क्यों? क्योंकि प्रश्न में पूछा है अभिकथन और उसके पीछे कारण, तो क्या ये कारण उसे जस्टिफाई कर पा रहा है? क्या ये कहीं से इस कारण से ये समझ में आ रहा है कि घोटुल की उत्पत्ति इससे हो रही है? ये चीज पे मुझे डाउट है, तो मुझे मेरे हिसाब से इस प्रश्न पे परिवर्तन नहीं होगा, है ना। बाकी पीएससी जैसा करे, और किसी को अगर ऐसा लगता है कि मैंने ऐसा कहा है तो भाई कोई हार्ड फीलिंग ना रखे, ये मेरा पर्सनल मानना है। हो सकता है कि परिवर्तन हो जाए, मैं भी गलत हो सकता हूँ, ये मेरा मानना है, है ना। तो ये कुछ प्रश्न हैं जो मुझे लगता है कि इनमें डेफिनेटली परिवर्तन होगा, है ना, चाहे विलोपित होंगे या फिर इनमें कोई ना कोई बदलाव आपको देखने को मिलेगा। तो अब अगर इनके हिसाब से देखा जाए तो जितने भी क्वेश्चन हैं जिनमें परिवर्तन हो रहा है वो कौन से कौन से हो सकते हैं, तो हमने देखा लगभग आठ क्वेश्चन हैं और आठ में से अगर मैं मान लूं कि चार क्वेश्चन भी अगर उत्तर परिवर्तन होता है, चार का विलोपन हो जाता है, तो भी आप देखेंगे तो Cut OFF में परिवर्तन हो जाएगा। क्यों परिवर्तन हो जाएगा? अगर चार मैं मान लूँ तो आठ, लगभग आठ से साढ़े आठ या मान के चलिए नौ से दस नंबर जो है ये परिवर्तन होगा जो भी व्यक्ति ने उसने अटेम्प्ट किया होगा। अगर हम प्रश्न देखें, जो जो प्रश्न में विवाद था, सॉरी, जिन जिन प्रश्नों में विवाद था वो कौन से कौन से थे, तो ये प्रश्न तो चलो विलोपन में है, इसमें भी डाउट है, और देख लेते हैं, जस्ट अ सेकेंड रुकेंगे, ठीक। उसके बाद आते हैं इस प्रश्न में अगर देखा जाए तो ये तो खैर डाउट है, इस प्रश्न में भी डाउट है, इसमें भी ये तो खैर सही आंसर मतलब मेरे हिसाब से इसमें परिवर्तन होगा एक क्वेश्चन, ये भी डाउटफुल है। इसके अलावा इसमें परिवर्तन हो सकता है दो क्वेश्चन, इसमें परिवर्तन हो सकता है तीन क्वेश्चन, इसमें परिवर्तन होगा चार क्वेश्चन, इसमें हम देखेंगे तो ये भी डाउटफुल है। तो कुल मिला के हमारे जो है इतने क्वेश्चन हो रहे हैं चार, जिनमें जो है परिवर्तन हो सकता है, ठीक। तो चार में अगर हम देखें तो आठ नंबर बढ़ रहे हैं और प्लस जो है इसमें अगर हम हिसाब लगाएं तो इस हिसाब से लगभग जो है नौ से दस नंबर का फ़र्क होना चाहिए, जिनके मार्क्स पिछले बार में जो भी रहे होंगे, अगर ये प्रश्न अटेम्प्ट किए होंगे तो उसमें फ़र्क आ जाएगा। तो ओवरऑल अगर मान के चले 120 के अराउंड अगर Cut OFF कहा जा रहा था तो ये Cut OFF जो है कुछ मेरे हिसाब से चार से पाँच नंबर प्लस माइनस प्लस ही हो, चार से पाँच, तीन से पाँच नंबर आप मान के चलिए प्लस होगा, है ना। अगर 120 था तो उसके ऊपर तीन से पाँच नंबर, ये मेरा अनुमान है, ऐसा हो सकता है, इसमें परिवर्तन हो सकता है। और ये चार क्वेश्चन में तो डेफिनेटली परिवर्तन होगा, बाकी में विलोपन होता है कि क्या, ये आपको पता चलेगा। ये जो मैंने राय दी है मेरी अपनी है, किसी को अगर ऐसा लग रहा है तो प्लीज़ इस पर हार्ड फीलिंग ना ले, डेफिनेटली परिवर्तन हो सकता है, मैं भी गलत हो सकता हूँ। और अगर परिवर्तन हो रहा है, इसमें आपके अंक अच्छे हो रहे हैं, आप Cut OFF क्वालिफाई करके आप जो है मेंस के लिए रेडी हो रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। और अपनी मेंस की तैयारी जारी रखिए। मेंस से संबंधित मैंने एक वीडियो डाला है रणनीति के लिए, आप वो वीडियो देख सकते हैं, अपनी रणनीति कुछ तैयार कर सकते हैं। और इसके अलावा आप जो है निबंध के ऊपर एक वीडियो मैं तैयार करने वाला हूँ, कल या परसों में वो वीडियो आपको मिल जाएगा। निबंध में किस तरीके से अच्छे से नंबर लाए जा सकते हैं उस पर एक डिटेल वीडियो रहेगा, चर्चा करेंगे, तो उस वीडियो को भी ज़रूर देखें। तो इसी पर यहाँ पर आज हम ये वीडियो समाप्त करते हैं। मेरे अनुसार इन प्रश्नों में जो है परिवर्तन होगा और किसी में विलोपन हो सकता है, किसी में जो है आंसर में परिवर्तन हो सकता है। तो ये सब के लिए बेनिफिशियल हो, सबको अच्छे नंबर मिले और सबका जो है भविष्य उज्जवल हो, इसी कामना पे ये वीडियो हम अपन समाप्त करते हैं। एक घोषणा और है कि जल्द ही जो है हमारे सोशियोलॉजी, philosophy और पब एड और साथ में पेपर सेवन के कुछ लेक्चर्स चालू होने वाले हैं जो कि हमारे एप्लीकेशन में अवेलेबल रहेंगे। अगर किसी को वो कोर्स ज्वाइन करना है तो एप्लीकेशन डाउनलोड करके वो कोर्स देख सकते हैं। तो मिलते हैं आने वाले समय में। All the very best, thank you.